भारत माता की मैं कहूंगा दिन दयालुपाज ध्याए आपको ये अमर रहे अमर रहे कारकम में मेरे साथ उपस्थित भारतिय जनता पार्टी के रास्तिय अध्यक्ष श्रिमाज जेपी नड़ा जी पार्टी के सभी वरिष्ठ पताजिकारिगाम और सभी मानिय सांसत आज हम सब दिन दयालुपाज ध्याए जी पुन्यतीधी पर अनेक चरणों में अपनी सद्धानली अरपित करने के लिए एक अत्रु हुए है पहले भी अनेक और अवसर पर हमें दिन दयाल जी से जुड़े कारकमों में शामिल होने का अपने विचार रखने का और अपने वरिष्ठ जनों से विचार सुनने का अवसर मिलता रहा है यहाँ पर तो सभी लोग उस विचार परिवार के सदत से हैं दिन दयाल जी जिसके मुख्य की तरह मुख्या की तरह एक प्रेणा की तरह अविरत रुप से हमें प्रेणा देते रहे हैं आप सब ने दिन दाल जी को पढ़ा भी है और उनी के आदर्शों से अपने जीवन को गढ़ा भी है और इसलिए आप सब उनके विचारों से उनके समर्पन से भली भाती परिचित है मेरा अनुभव है और आपने भी मैसूस किया होगा कि हम जैसे जैसे दिन दाल जी के बारे में सोचते हैं बोलते हैं सुनते हैं उनके विचारों को पढ़ने का प्रयास करते हैं हमें उनकी बातों में उनके विचारों में हर बार एक नई ताजगी एक नया दृष्ट को एक नविन्ता का अनुभव होता है उनके विचार आज भी उतने ही प्रासंगिक है जितने तब थे और आने वाले समय में भी उतने ही आवश्चक रहेंगे जितने आज है एकात्म मानव दर्षन का उनका विचार मानव मात्र के लिए था इसलिए जहां भी मानवता की सेवा का प्रश्ण होगा मानवता के कल्यान की बात होगी दिन दर्वैल जी का एकात्म मानव दर्षन प्रासंगिक रहेगा ही रहेगा एकात्म मानव दर्षन में विशेश रुप्षे इन तीन शब्दों में व्यष्टी से समस्त्री की यात्रा व्यक्त होती है स्वार्थ से परमार्थ की यात्रा का मार्ग स्पष्ट होता है और मैं नहीं तूही का संकल्प भी सिद्ध होता है साथ यार्व आमार यहां कहा गया है स्वदे से पुझते राजा स्वदे से पुझते राजा विद्वान सर्वत्र पुझते अर्थात सत्ता की ताकत से आपको सिमित सम्मान ही मिल सकता है जहां सत्ता की ताकत प्रभावी होगी वहीं सम्मान मिलेगा लेकिन विद्वान का सम्मान हर जगर होता है दिन्देयाल जी इस विचार के साक्षाद जीता जाकता उधारन है उनका एक एक विचार उनके एक एक शब्ग उन्हें पुरी दुनिया में एक विलक्षन व्यक्तित्व बना देते हैं सामाई एक जीवन में एक नेता को कैसा होना चाहिए भारत के लोक्तंत्र और मुल्यों को कैसे जीना चाहिए दिन्देयाल जी इसके भी बहुत बड़ा उदारन है एक और वो भारतिय राजनीती में एक नए विचार को लेकर आगे बढ़ रहे थे वही दूसरी और वो हर एक पार्टी हर एक विचार धारा के नेताओं के साथ भी उतने ही सहज रहते थे हर किसी से उनके आत्मिय समंद थे उन्होंने अपनी पुलिटिकल डायरी लिखी थी जिसमें नहरूजी की सरकार की सुरक्षा के समंद में खाद्य नीतियों के समंद में कृषी नीति के समंद में खूल करके तथे परक आलोचना की थी बहुत ही क्रिटिसाइज किया था लेकिन जब उन्होंने अपनी इस डायरी को प्रकासित किया पुस्तक के रूप में तो इसका प्राकत्थन उन्होंने कॉंग्रेस नेता और यूपी के मुख्यमंत्री रहे स्रिमान संपुणान अंजी से ही लिखवाया संपुणान अंजी ने अपनी टिपणी में एक बहुत ही प्रभावी लाइन लिखी है उन्होंने लिखा है ये पुस्तक फ्यूचर रीडर्स के लिए एक साइकोलोजिकल ग्लो है आज दुनिया देख रही हैं कि इस महापुरुस के विचारों का ये ग्लो कैसे पूरे भारत में अपनी चमक बिखेर रहा है साथियों हमारे सास्त्रों में कहां गया है स्वदेशो भुवनम्त्रयम अर्खात अपना देश ही हमारे लिए सब कुछ है तीनों लोकों के बरावर है जब हमारा देश समर्त होगा तभी तो हम दुनिया की सेवा कर पाएंगे एकात्म मानव दर्सन को सार्थक कर पाएंगे दिन्दयाल उपायतियाई जी भी यही कहते थे उन्होंने एक स्थान पे लिखा था एक सबल राष्ट ही विश्व को योगदान दे सकता है यही संकल्प आज आत्म निर्भर भारत की मूल अवधारणा है इसी आदर्स को लेकर ही देश आत्म निर्भरता के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है कोरोना काल में देश ने अंत्योदय की भावना को सामने रखा और अंतिम पाइदान पर खड़े हर गरीब की चिंटा की आत्म निर्भरता की सकती से देश ने एकात्म मानव दर्सन को भी सिद्ध किया पूरी दुनिया को दवाएं पहुँचा ही और आज दुनिया को वैक्सिन भी पहुँचा रहा है सात्यों देश की एकता अखनता के लिए भी आत्म निर्भरता की ज़रुत पर दिन द्याल जी ने विशे जोर दिया था 1965 बे भारत पाग युद्ध के दौरान भारत को विदेशों से हत्यार के लिए निर्भर रहना पड़ता था और दिन द्याल जी ने कहा था कि हमें सिर्फ अनाज में ही नहीं बलकि हत्यार और विचार के खेत्र में भी भारत को आत्म निर्भर बनाना होगा उनके इस वीजन को पुरा कर दे के लिए भारत आगे बढ़ रहा है आज भारत में डिफेंस कोरिडोर बन रहे हैं स्वदेशी हत्यार बन रहे हैं और तेजस जैसे फाइटर जर्ज भी हवा में उडान भर रहा है हत्यार के खेत्र में आत्म निर्भरता से अगर भारत की ताकत और भारत की अर्थेबवस्ता मजबूत हो रही है तो विचार की आत्म निर्भरता से भारत आज दुनिया के कई शेत्रों में नित्रुत्व दे रहा है आज भारत की विदेश निती दबाव और प्रभाव से मुक्त होकर राष्ट्र प्रथम के नियम से चल रही है नेशन फर्स्ट प्रकृती के साथ सामंज से का दर्शन दिन्द्याज जी ने हमें दिया था भारत आज इंटरनेशनल सोरार अलाइंस का नेत्रुत्व करके दुनिया को वही रहा दिखा रहा है साथियों दिन्द्याल उपाईज जी ने दुनिया की किसी भी सोच के प्रफाव में अपने विचारों को नहीं गढ़ा भा इसलिए उनके विचारों में एक मौलीकता थी भारत की भावना भारत का मानस भारत के मुल्य बेच से विवेकानन तक की भारत की चिंतन यात्रा ये सारी बाते दिन्द्याल जी के चिंतन में जलकती थी इसलिए वो एक ऐसी अर्थेववस्ता की बात करते थे जिसमें पूरा भारत शामिल हो जिसमें पूरे भारत की विविद्दता जलके लोकल एकनामी पर विजन इस बात का प्रमाण है कि उस दोर में भी उनकी सोच कितनी प्रैक्टिकल और व्यापक थी आज वोकल फर लोकल के मंत्र से देश इसी विजन को साकार कर रहा है आज आत्म निर्भर भारत अभ्यान देश के गाउं, गरीब, किसान, मजदूर और मध्यमबर के भविश्य का निर्मान का एक माध्यम बन रहा है आखिरी पाइदान पर खड़े व्यक्ति का भी जीवन स्तर कैसे सुदरे इज अफ लिविंग कैसे बड़े इसके प्रयास आज सिद्ध होते दिख रहे है उजवला योजना, जनदन खाते किसान सम्मान नीधी हर घर में सोचाले हर गरीब को मकान आज देश एक एक कदम आगे बढ़ते हुए इसको सिद्ध करता हुआ गवरों के साथ विकास की राह पर चल पड़ा है इन्फास्ट्रक्टर की दिखा में हो रहां बड़ा बड़लाव भी सामान्य मानवी के जीवन को सरल बढ़ाएगा देश को एक नई भव्य और आधुरिक पहचान देगा साथियो, आज जब देश में इतने सकारात्मक बड़लाव हो रहे हैं पूरी दुनिया में भारत का कद बढ़ रहा है तो कौन भारतिय होगा कौन इस मा का लाल होगा जिसको गवरों न होता हो उसका सीना चोड़ा न होता हो उसका मात्हा उंचा न होता हो आज बिश्व फर्में फ़ैला हुआ भारतिय समुधाई जिस गर्व के साथ जी रहा है उसका कारण भारत में हो रही गतिवीदी है हमें गर्व होता है कि हम अपने महापुरुशों के सपनों को पूरा कर रहे है हमें गर्व है कि हमारी विचारधारा देश भक्ती को ही अपना सब कुछ मानती है हमारी विचारधारा देश भक्ती से सुरू होती है हमारी विचारधारा देश भक्ती से प्रेरित होती है हमारी विचारधारा देश हीत के लिए होती है हम उसी विचारधारा में पले हैं बाद करते हैं यह हमारी विचारधारा है कि हमें राजनीती का बाच राष्ट नीती की भाषा में पढाया जाता है हमारी राजनीती में भी राष्ट नीती सर्वो परी है हमें राजनीती और राष्टनीती में से एक स्विकार करना होगा तो हमें संसकार मिले हैं राष्टनीती को स्विकार करना राजनीती को नमबर दो पे रखे हमें गर्व है कि हमारी विचारफारा सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास की बात करती है उस मंत्र को जीती है आप देखिए हमारी पार्टी ने अपनी सरकारों में ऐसी कितनी ही उपलब्दियां हासिल की हैं जिन पर आपको गर्व होगा आने वाली पीडियों को गर्व होगा जो निर्णें देश में बहुत कठीन माने जाते थे राजनीती ग्रुप से मुष्छिल माने जाते थे हमने वो निर्णें लिये और सबको साथ लेकर लिये उधान के तौर पर देश में नए जनजाती कारियम मंत्राले का गठन जनजाती समुदाई को यह हमारे आने के बाद थोड़ा था पहले भी था लेकिन उस मंत्राले का अलग मंत्राले का घठन भाजपा की ही सरकार में हुआ है यह भाजपा का सरकार की ही देन है कि पिछड़ा आयोग भी उसको सम्यदानिक दरवाजा उसको दरज्जा मिल सका सम्यदानिक स्टेटस हमारे यह हैं मिल चका और यह भाजपा की ही सरकार है जिसने सामान्य वर्ग के गरीब लोकों को भी आरक्षन देने का काम किया और आप देखिए देश में जब भी ऐसे कोई काम हुए है तनाव पैदा हुआ है संगर शुभा है समाज बढ़ गया है उसी काम को हमने मेल जोल प्यार के बातावरण में किया है क्योंकि राष्ट्र नीती सरवो परी है राज नीती एक व्यवस्ता है राज्जों का विभाजन देख रीजिए राज्जों का विभाजन जैसा काम राज नीती में कितने रिस्क का काम समझा जाता था इसके उधान भी है अगर कोई नया राज बना तो देश में कैसे हालत बन जाते थे लेकिन जब भाजपा की सरकार ने तीन नए राज्ज बनाए तो हर कोई हमारे तोर तरीकों में दिन देयाल जी के समस्कारों का प्रभावस पष्ट देख सकता उत्तर प्रदेश से उत्तरा खंड का अंदिर्बान हुआ जार खंड बिहार से बनाया गया और 36 गड़ को मद्ध प्रदेश से अलग आकार दिया गया लेकिन उस समय हर राज्ज में उत्सव का माहूर था न कोई शिकायत थी न कोई गीला सिक्वा था आनंद ही आना था दोनों तरप आनंद था हमारी सरकार ने लद्दाक करगील को अलग केंद्र साथित राज्य का दर्जा दिया है और वहां जी भी उत्सव का इवाता बने है इसी तरह जम्मू किश्मीर और वहां के लोगों के आकांग्शाओं को भी हम पूरी तरह साकार करने में पर जूटे हैं उसी प्रकार से सेलवासा और जयुद्य मना लग थे हमने उसको जोड़ दिया दोनों तरप आनंद है अगर हुंकि नई रचना की तो भी आनंद है और सम्मिलित किया तो भी आनंद है क्योंकि हमारी प्र सामान के मन पर होता है साथियों हम राजनीती में सर्वसम्मति को महमत महत्व देते हैं हम सहमति के प्रयास को करते करते सर्वसम्मति तक जाना चाहते हैं निंदयाल जी कभी भी राजनीती के अस्पृस्ता में विश्वात नहीं रखने से और आपको याद होगा जब मैं 2014 में आया तो मुझे सदन में एक बार बोलने का मोका मिला तब मैंने सदन में कहा था और बड़ी जिम्मेबारे के साथ कहा था और बड़े कन्विक्षन के साथ कहा था जो इस कन्विक्षन को हम लोग जीते हैं हमें समस्कार में मिले हैं और मैंने पार्लामेंट पर कहा था कि बहुमत से सरकार चलती है बहुमत से सरकार तो चलती है लेकिन देश तो सहमती से चलता है सर्वसमती से चलता है और हम सरकार चलाने नहीं आये हैं हम तो देश को आगे ले जाने के लिए हमारे राजनीतिक डल हो सकते हैं हमारे विचारा लग-लग हो सकते हैं हम चनाव में पुरी सक्ति से एक दुसरे के खिलाब लडते हैं पर इसका मतलब यह नहीं कि हम अपने राजनितिक विरोधी का सम्मान लग करें आपने देखा होगा प्रणम मुखर जी साब हमें भारत रतनाज देने में गर्व हुआ यह कोई हमारी पार्टी के नहीं थे हमार में तरून गोगाई जी नगालेंड में एम सी जमीर जी यह सारे हमारी राजनितिक विचार थे हमारी राजनितिक दर से कोई लिए देना आई था नहीं हमारी पार्टी का हिस्सा था नहीं हमारी घटबंदन का हिस्सा थे लेकिन राज के प्रतिवन के योगदान का सम्मान क करना हमारा करतब्य हमने पत्पसरी दिया पत्म भूशन दिया राज नीतिक अस्पृष्टता का विचार हमारा संसकार नहीं है आज देश भी इस विचार को अस्पृष्टता के विचार को अब देश अस्विकार कर चुका है हां यह बात जरूर है कि हमारी पार्टी में तो दिया जाता है इसलिए आज देश हम से जुड रहा है और हमारे कारकरता भी हर देश वासी को अपना परिवार मानते हैं कहीं कोई आपदा आती है तो हमारे करोड़ों कारकरता अपना सब कुछ छोड़ कर वहां पहुंच जाता है कोरोना जैसा इतना बड़ा संक्ट आया लेकिन हमारे करोड़ों कारकरताओं ने अपना दाइतव समझ कर दिन रात एक कर दिया राष्ट्रिय द्यक जी ने पार्टी कारकरताओं से आवाण किया था कि सरकार गे साहाथ वो भी अपनी जिमेदारी निभाएं हर कारकरता ने सेवा के संकल्ब को राष्ट वैपी मीशन बना दिया था और मैं पार्टी का आभारी हूं राष्टी अद्रग्जी का आभारी हूं कि मुझे वीडियो कांफरंस के माध्यम से देश भर के कार्यकरताओं के साथ इस कोरोना कालफंड में उन्होंने जो सेवा कार्य किये उस इतने जी जान से उन्होंने गरीबों की सेवा की थी किसी गरीब के घर में चूला न जले कोई गरीब रात को भुखा न सोये इसके लिए भारतिय जनता पार्टी कारकरता गाउं गाउं में कारकरता दिन रात लगा रहा था मैं देख रहा था कि जब हमारे स्रमिक बंदू अफ्वाओं के चलते भाय के चलते और कुछ लोगों की राजनीतिक इरादों के चलते जब शहरों को छोड़ करके रोजी रोटी छोड़ करके गाउं की और चल पड़े थे तब भारतिय जनता पार्टी के कारकरता राह पर खड़े रह करके उनको जूते तक देने की चिंता करते थे उनकी दबाई की चिंता करते थे उनकी पानी की ये सारा वृत्य में सुन रहा था मेरे मन को छू रहा था और कारकरताओं के इस परिश्ण से मुझे भी काम करने की प्रेहनना मिलती थी इस अभियान में किसी ने वोड बेंग की चिंता नहीं की ये नहीं सोचा कि किसका वोड हमें मिलता किसका नहीं मिलता सात्यों हमारी पार्ट की हमारी सरकार आज महत्मा गांदी के उन सिध्धांतों पर चल रही है जो हमें प्रेम और करुणा के पार्ट पढ़ाते हैं हमने बापु की एक सो पटास भी जन्म जन्ती भी बढ़ाई और उनके आदर्शो को अपने राजनीती में अपने जीवन में भी उतारा हमारी सरकार ने आए हमारे महापुरुशों को भी राजनीती समिरकाण के चस्मे से कभी नहीं देखा जिन स्वाधिंता सेनानियों के प्रश्या होती रही उन्हें हमने सम्मान दिया यह हमारी ही सरकार है जिसने नेता जी को वो सम्मान दिया जिसके वो हकदार थे उनसे जुड़ी हुई फाइल्स को खोला लाल किले पर जण्डा भराने का काम नेता जी किस मुतिवे करना शायद किसी और सासन में कोई सोच नहीं सकता था अन्नमान निकोबार मैं नेता जी को याद करकर के उस दीब समू में एक का नाम नेता जी के नाम से कर देना शायद किसी और सारकार में कोई सोच नहीं सकता सरदार पट्रेल की दुनिया की सबसे बड़ी प्रतिमा बना कर हमने उन्हें सद्धा पुरवक नमन किया देश की एकता के मंत्र को आने वाली पीडियों को प्रेणा के रूप में उस जगा से चेतना मिलती रहे उस रूप में उस परिशल को खड़ा किया गया है और मैं तो मेरे सभी सांसदों को चाहूंगा कि कभी में कभी अपने कारकारताओं की टोली बना करके जुरूर उस्थान पर जाईए कम से कभी एक नात महां बिताईए और दूसरा मैं हमारे सभी सांसदों से आगर करूँगा जब भी मोका मिले अपने कारकारताओं अपने साथियों के साथ काशी जाकर के काशी के निकट में ही जहां पंडित दिन्द्याल जी ने अपना अन्तिम सास लिया था जहां एक समारक उत्तपदेश सरकार ने बनाया है देखने जैसा समारक बनाया है दिन्द्याल जी की भव्य प्रतिमामा रखी है वो एतना बढ़िया परिसर बना है हम लोगों के लिए बड़ा एजुकेटिव है आप जुरूर कभी कासी से कोई जादा दूर नहीं है बाइर रोड़ आप चले जा सकते हैं और वहाँ एक बार हो आईए हमारे लिए सारे तिर्सक्षेत्र है और हम लोगों कभी ने कभी मोका लेकर कर वहाँ जाना चाहिए आप देखिए जिस जगा भी हम बैठे बाबा साब आमबेड कर के स्मूति में बना हुआ है भवन क्या कोई और सरकार बनाती क्या यह हमारे समस्कार हैं जो हमें इस काम करने के लिए प्रेरीट बाबा साब आमबेड कर को भी भारत रत्न तब मिला जब बीजेपी के समर्थन से सरकार बनी थी इन कारियों का भाजपा को हम सभी को बहुत गर्ब है साथियों अगले महिनों में पांच राज़यों में चुनाव भी आने वाला है हम सभी कारकरताओं को राष्ट्री अध्यक्जी के नेत्रुत्व में अपनी सकारपक सोच और परिश्रम के आधार पर जनता के बीश में जाना है जनता इंचे सालों में हमारी नीत्यों को भी देख चुकी है और सबसे बड़ी ताकत हमारी जो है देश ने हमारी नीत को भी देखा है परखा है और पुरसकार भी दिया है हमें उसी विश्वास को ले करके आगे बढ़ना है राश्ट्री अद्यक जी के नेत्रुतों में हम जरूर सफलता पाएंगे साथ यहों हमने देखा है कि पिछले कुछ सालों में टेक्नोलोजी का यूज करके हम बहुत बड़े स्केल पर लोगों के जीवन में परिवर्टन लाने में सफल हुए है गरीब कम पड़ा लिखा व्यक्ति टेक्नोलोजी को यूज नहीं कर पाएगा ऐसे सारे मिठक को तोड़कर आजदेश रेकोर्ड स्तर पर डिजिटल लेंदेन कर रहा है आजदेश में हर महिने चार लाग करोड रुपे से भी जादा का लेंदेन यूपी आई के माध्यम से हो रहा है मोबाइल फोन से वो खरीद विक्री कर रहा है पैसे लेना देना कर रहा है डिजिटल लेंदेन करना अब लोगों के विहवार का हिस्सा बनता जा रहा है टेक्नलोजी के बहतर इस्तेमाल की वज़े से अब गरीब से गरीब व्यक्ति अपना हक बीना केसी ब्रस्टाचार के पा रहा है पहले कितनी ही योजनाओं का पैसा गरीब तक पहुँची नहीं पाता था आज उसके हक का वही पैसा सीधे उसके बैंक खाते में ट्रांस्पर किया जा रहा है कितनी ही योजनाओं ऐसी थी जिसमें लाभार्थियों की सही पहचान नहीं हो पाती थी जो अपात्र होते थे वो इसका फाइदा उठा लेते थे लेकिन अब टेक्नोलोजी की बज़र से वो सारी पुरानी अवस्थाएं बदल गई है करोरों से नाम जो सिर्फ कागज होंगों में से जो किसी गरीब का हक उस तक पहुँचने नहीं देते थे उन नामों को हटाया जा चुका है आज एक लाग असी हजार करोड रुपे से अधिक गलत हाथों में जाने से पैसा बच रहा है टेक्नोलोजी का बहतर इस्तमाल आपको अपने खेत्र के लोगों के संकने करने में बहुत मदद कर सकता है इसके लिए एक अहम माध्यम नमो एब भी है नमो एब पर जो टूल्स है वो आपको जनता जनारदन से समवाद में साहता कर सकते हैं मैं चाहता हूँ मेरे सभी साउसदों के लिए ये हथ्यार बहुत काम आए आप थोड़ा समय दीजिए उसके साथ आप देखिए उसमें इतनी चीज़े हैं जो आपके शेत्र के लोगों से संपर्क बनाने के लिए वह एक बहुत बड़ा साधन बहुत बड़ा हत्यार बहुत बड़ा माध्यम आपके टेलीफॉन में उपलबता आपके मोबाइल फॉन में उपलबता है आप उसका फाइदा उठाएगे और उसकी अच्छी एक बड़ी ताकत यह है कि यह टूवे कॉमिनिकेशन का भी बहुत अच्छा प्लेट्वम है आप अपने कारेकरता हों के साथ छोटी मुटी मीटी आराम से कर सकते हैं उसके उपर आप लोगों तक अपनी बात पहुचा सकते हैं और लोग भी उतनी आसानी से अपनी बात आप तक पहुचा सकते हैं साथ क्यों आज हाजी के 75 वर्ष का उसर आज हमारे एकदम सामने खड़ा है आत्म निर्भर भारत को लेकर आज पूरे देश में एक चेतना जगी है मैं आप से आगर करूँगा पार्टी की हर इकाई देश में भी राज्यों में भी जिले में भी और पुलिंग बुट तक हर इकाई आज हादी के 75 साल निमित कम से कम 75 ऐसे कोई न कोई काम हम करेंगे कर सकते हैं क्या कम से कम 75 काम के साथ हम जुडेंगे भले एक साल लगे डेर साल लगे लगे हम करेंगे हम उन 75 कामों को आइडेंटिफाई करें आज हादी के 75 साल के निमित इस काम को अवस्य करें और उसका हिसाब किताब रखे देश के सामान ने मानवी से जुड़ने का हम प्रयास करे आजहादी के 75 साल सिर्फ रंगा राग कारेकम्स के समापता नहीं होना चाहिए जन्मन के साथ जुड़ने का एक बहुत बड़ा आउसर होना चाहिए नई पीड़ी को राष्ट के लिए प्रयाना देने की एक ताकत के रुपे परिवर्तित होना चाहिए और इसलिए भारती जन्ता पार्टी के हरकार करता जिसके लिए राष्ट निती ही प्रयाना है इसके लिए आजादी का पचतर का वर्ष ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रयाना है साथ्यों भोकल फोर लोकल आत्मंदिर भर भारत मैं सभी मेरे MP साथियों से आगर करता हूँ मेरे साउंसत साथियों से आगर करता हूँ मैं भारतिय जन्ता पाटे के कारकता हूँ से आगर करता हूँ जो रहा हमें दिंदैल्ची ने सिखाई थी उस रहा पर चलने के लिए हम कहीं से कुछ तो सोचें एक काम आप कर सकते हैं क्या कठीन है लेकिन करना है मैं कहूंगा तो आपको लगेगा यह तो बहुत सराल है लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ बहुत कठीन है परिवार के आपके अपने सदे से सब बैठ करके उसमें भी आपके नौजवान बेटे बेटी भाई बहन जो भी हो उनके साथ बैठ करके एक काम कीजिए एक अच्छी सी डायरी लेकर के लिखी है सुबह उठने से राप को सोने तक जिन जिन चीजों का उपयोग करते हैं उसमें से कितनी हिंदुस्तान की हैं और कितनी बाहर की हैं जरह सुची बढाईए मैं बेलकुल कहता हूँ आप खुद जब सुची बनाएगे आप चौक जाएगे आप दर जाएगे हमें पताजी नहीं है बिना कारण जो चीज हमारे देश पर उपलब्त है जो चीज हमारे देश के लोग बनाते है मेहनत का स्लोग बनाते हैं बेबी चीजे जाने अंजाने में हमारे जीवन में गुज गई है अगर देश की मिट्टी की सुगंद जिसमें न हो देश के मजदूर का पसीना जिसमें न हो ऐसी चीजों से मुक्ति पानी चाहिए के नहीं पानी चाहिए यह जिम्मा हमें लेना चे और नहीं देना चे मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आपके पास कोई गड़ी है कोई चश्माएं तो फैक दो मैं यह बात का विचान कम पक्षा नहीं हूँ लेकिन सोचिये तो बिना कानण चीजे गुज गई है असी परसंतों चीजे वो होगी जब लिखो गए अच्छा है मैं ये भी चीज भार की उप्यों कर रहा हूँ अरे रे कैसी गल्दी कर दिए आपका भी मन उट जाएगा जी आप देखिए देश को कित और जब हम अपने से शुरू करेंगे तो कन्विक्शन के साथ हम औरों को भी कह पाएंगे और इसमें गर्वान उपों कीजिए दोस्तों और मैंने देखा एक जब मैं लोकल फर वोक पर नहीं भाई दिवाली के दिये से बात पूरी नहीं हो जाती है वो तो हमारे मन के अंधेरे को दूर करने के लिए एक छोटी सी शुरुवात है हमें जरा व्यापक रूप से होना चाहिए साथियों दिंदायल जी ने हमें जो समस्कार दिये ये समायत के प्रति हमारी जो समवेदना होती है उस समवेदना का सामर्थ कितना होता है अब देखिए सरकारे इतनी आई है कुछ काम हम ऐसे कर रहे हैं जिसमें आपको वो बात नजर आएगी जैसे मैंने अभी कई से बताई स्वचाले का सोचने का विचार एक आत्म मानो दर्सन के कारणा आता है सबका साथ सबका विकास का मंत्र से आता है आपने देखा वगा कि सरकारे काम किया हमारे देश में बाशाएं तो अलग-अलग है और हम अलग-अलग बाशाओं के कारण अपने अपने दुनि यह जो हमारे मुक्वधिर भाई बहन होते हैं हमारे दिव्यांख होते हैं उनके लिए भी आजहदी के इतने सालों के बाद भी हम common sign language नहीं बना पाए थे तमील नाडू के एक मुक्वधिर जिस language को जानता था दिल्ली का बच्चा वो नहीं जानता था जो बंगाल का जानता था वो गुजरात का नहीं जानता था क्यों हर एक ने अपने अपने तरीके से signage डवलप की थी इस सरकार की संवेदन सिल्टा देखिए कि हमने महनत करके अ एक ही प्रकार के signage से वो समझ पाता है यह शिक्षा शुरू कि इसमें देश की एकता के भी मुता है सरल्टा के भी मुता है यूं तो लगने वाली चीज बहुत छोटी है लेकिन देश में छोटे छोटे लोगों की चिंता करने से ही देश बड़ा बनता है कोई चीज छोट नहीं होती है कोई काम छोटा नहीं होता है कोई व्यक्ति छोटा नहीं होता है किसी आवश्यक्ता हमें छोटी लगती हो तेकिन उसकी जिन्द्गी में वह बहुत बड़ी होती है यह जो है ने एकात्म मानव दर्शन का एक रूप है और इसलिए हम लोगों का काम है कि हम किस करके सामने आती हैं है कि मुझे प करनीफ दिंदाल जी को देखने का सोभागे नहीं मिला। उनके दर्सें करने का मुझे नहीं मिला, लेकिन जीता है जीता है, जीतना पड़ा है। कहते हैं कि जब भारत में यातरा करते थे, संगढ़न के लिए काम करते थे पार्टी के पास आरक्षण के पैसे नहीं होते थे ट्रेन में तो ट्रेन में जहां टॉइलेट होता है उसके बगल में अपना बिस्तर रख करके बैठे रहते थे 24 जोविश घंटे यात्रा करके केशी कार करता के यहां पहुत दे थे यह परीशन करके इस पार्टी बनी है अनेक लोगों ने उस प्रकार का जीवन जिया है हम लोग तो भागय साली है कि आज हमें हमारे नसीब में सबाया है लेकिन तीन तीन चार चार पिडियों के अखंड एक निश्व पुरसार्त का परणाम है कि आज वटबृष बना है और यह सालधान कम नहीं है आप भी अपने इलाकों में देखोगे ऐसे कई परिवार मिलेंगे जो तीन तीन चार चार पिडि लगी है और उन्होंने कभी कुछ पाया नहीं है लिया भी नहीं मांगा भी नह ही है उनके सम्मान की चिंता हम लोगों का धाई तू है हम एक परिवार है हमारे समस्कार है मैं इस कोरोनगाल में क्योंकि मैं पहले संगधन के काम करता था तो मैं देश भर में सबही लोगों से ज़्यादा तर परिचित रहा बीच में यह गुजरात मुख्यमंतरी बन गया तो थोड़ा मेरा संपर कम भी हो गया, लोग भी बदल गए, लेकिन मैंने इस कोरोना काल में है, सुबह हर दिन, पचीस, पचास लोगों से फोन पर बात करने का एक कारकम बनाया बने, और जो भी बड़ी आयू के है, सतर, पचातर के आयू के आसपास के पुराने लोग, सब क को फोन करके उनके आशिरवाद मांगता था, आप कल्प ना कर सकते हैं, आप ऐसे एक्षेतर भी कई लोग होंगे जिनको पात मेरा फोन गया होगा, वे इतने आशिरवाद देते थे, कोई शिकायत नहीं करते थे, फोन आया तो फिर ज्यादा तर दे कहता, अरे बही मुदी परिवार भाव, यह अपने आप में बहुत बड़ी ताकत होता है जी, हमने इसे कभी नहीं बोलना चाहिए, आप देखिये, दिन्नाहिल जी के पास क्या था, कुछ नहीं था जी, वे अनिकेत थे, वे अकिंजन थे, न घर था, न धन था, लेकिन हमारे दीलों में आज भी ह साथियों, ऐसी प्रेरक व्यक्तित्व, ऐसे प्रेरक विचार, ऐसी परंपरा की विरासत, हमारे पास जब हो, तब हमें राष्ट्र सेवा के हमारे संकल्पों से कोई विचलित नहीं कर सकता है, कोई हमें विमुख नहीं कर सकता है, साथ यह एक राश्ड जब किसी लक्ष को ले करके आगे बढ़ता है तो उस लक्ष के प्राप्ति की जो प्रक्रिया है उसमें व्यक्ति निर्मान का कार्य होता है उस लक्ष के प्रतिवत्साहित, समर्पित, संकल्पित, लोग देश के लिए तो मुल्यवान होते ही हैं वो किसी पी संगटन के लिए भी उतने ही मुल्यवान होता है इसलिए एक संगटन के रूप पे हमारे सामने अवसर है कि इस प्रक्रिया में हमें ऐसे कई नए लोग खासकर युवा साथ ही मिलेंगे जिनके स्वभाओं में देश के लिए कुछ करना देश वास्यों के प्रति प्रेम ये सब सहच रूप से होगा अलग-अलग शेत्रों से ऐसे लोगों को भाजपा से जोड़ना यह भी हमारी प्राफ्मिक्ता होनी चाहिए हमें हमारा परिवार का विस्तार करना चाहिए हिंदुस्तान की सिमाएं उतनी ही भाजपा की सिमाएं होनी चाहिए हमारे संगर्षन के quantitative और qualitative विस्तार को भी यह उफसर है और इसलिए मैं चाहूँगा कि हमें इसमें कहीं कमी लेगे एक और बात भी मैं कहना चाहूँगा हमें अपने विचारों को व्यापक बनाने का प्रयाद भी लगातार करते रहा चाहिए इसके लिए दिन द्याल जी हमेशा अध्यन पर विशेज जोड देते थे आप सभी अध्यन के लिए जरूर समय निकाले आप संसत के संसाधनों का प्रयोग करे और और भी जैसी रूची हो वैसे विशेज सो भी जुड़े दिन द्याल जी को पढ़ने समझने के लिए भी आप समय निकाले इसी तरह आप बाबा साब आमबेड करको डॉक्टर सामापसाद मुखर जी को नेता जी सुभाज चंद्रबोज को इन सब को जरूर पढ़े इससे आपके राजनीतिक जीवन में एक नई दिशा मिलेगी आप एक अलग छाप छोड़ पाएंगे मुझे विश्वास है कि हम सब दिन द्याल जी की इन आदर्शों को लेकर के आगे पढ़ेंगे दिन द्याल जी का अंतियों दे का जो सपना था वो 21 विस्थजी में एक नई भारत के निर्माण के साथ पूरा होगा मेरे साथियों देश की हमसे बहुत अपेक्षाएं है उन अपेक्षाओं को पूरा करने के लिए हमें अपनी तरफ नहीं देखना है आकरी छोर पर जो इंसान बैटा है जो परिवार बैटा है उसकी तरफ देखना है अगर हम उसको मन में रख करके काम करेंगे न कभी ठकान आएगी न विराम का मन करेगा न कोई मोह में उस दिशा में खीच करके ले जाएगा हम विरक्ष तभाव से तन मन धन से उसकी सेवा का आनंद ले पाएंगे इसी एक भाव के साथ जब हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो आखिर मैं एक पंक्ति दोहरा करके पंडित दिंद्यार उपाद्यजी को आदरपुर्ख सद्धरांजी लेते हुए आप सबको अनेक अनेक शुब कामनाव देते हुए मैं यही कहना चाहूँगा राष्ट भक्ती ले रुदै में राष्ट भक्ती ले रुदै में हो खड़ा यदि देश सथारा संकटों पर मात कर यह राष्ट विजई हो हमारा यह राष्ट भीजई हो हमारा बहुत बहुत धन्यवाद लेटिस अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले बहुताब